Hello everyone, welcome to Quant Study. आज मैं फिर आपके लिए लेकर आई हूँ एमसीक्यूज़, क्योंकि आपका मीडिवल हिस्ट्री का पार्ट कवर हो गया है। अब you are left with only modern history part, जो कि हम नेक्स्ट वीडियो से स्टार्ट कर देंगे। So before starting the video I I want to tell you कि ये रहा आपका सिलेबस जो क्लास फोर की recruitment के लिए उसकी नोटिफिकेशन में था, जिसमें से आपका स्पोर्ट्स कवर हो चुका है, इंडियन हिस्ट्री आपकी ऑलमोस्ट कवर्ड है, इंडियन जियोग्राफी आपकी कवर्ड है, कैपिटल स्टेट जो है हाफ से ज़्यादा कवर्ड है, geography of J and K covered है, history of J and K covered है। अभी जो आपका पार्ट चल रहा है वो चल रहा है जनरल साइंस का, जो आपको अभिषेक सर और अ, महनाज मैम फिज़िक्स और केमिस्ट्री दोनों पढ़ा रहे हैं। अगर आप लोग की बहुत सारा ज़्यादा जो क्वेरीज थी इंग्लिश को लेकर, वो भी हमारे चैनल पर अब स्टार्ट हो गए हैं। जिनको नहीं पता है, इंग्लिश की क्लासेस मुजस्सिम सर ले रहे हैं and he is very good in English, so you must watch him. इसके अलावा जनरल करंट अफेयर्स जो है वो SAMBHAV सर कवर करवा रहे हैं आपको। तो अगर आपको ये सारी वीडियोस देखनी है तो आपको प्लेलिस्ट में जाके जनरल अवेयरनेस की प्लेलिस्ट में जाना है, वहाँ पर आपको ये सारी वीडियोस मिल जाएंगी। Along with that there is one more playlist जिसमें एक्सपेक्टेड पेपर्स जो हैं वो उनकी वीडियोस भी डाली गई हैं, ताकि आपकी प्रैक्टिस वीडियोस भी आपकी, अ, जो हैं आपके लिए अवेलेबल हों at the time of preparation. तो वो भी आप प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं। Let's move forward. अगर आप अपने, अ, हमारे चैनल पर अभी नए हैं और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, या फिर आपने हमारी वीडियोस देख चुके हैं बट अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो I will highly request you कि आप सब्सक्राइब कर दीजिए अब। और हमारे जो सोशल मीडिया हैंडल्स हैं उन्हें भी जाकर आप फॉलो कर लीजिए। उनकी सारी लिंक्स जो है मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। TELEGRAM पर आज शाम को सेवन पी एम ज़रूर आइएगा। इसी वीडियो के ऊपर बेस्ड, अ, आपका क्विज़ होगा, जहाँ पे, अ, you will test कि जो आपने ये वीडियो आज पढ़ी उसमें से कितना आपको याद रहा और कितना आप ग्रास्प कर पाए इस वीडियो से। So let's move forward and आज की वीडियो पढ़ लेते हैं। तो देखिए मैं आज फिर फिफ्टी एम सी क्यूज़ लाई हूँ। Let's start with our first, uh, M C Q. Who was the author of book Kitab ul Hind? तो कौन थे इसके ऑथर? इसके ऑथर थे अल बरूनी, ठीक है। और इसी, अ, किताब की वजह से इन्हें, अ, जो है हॉस्टेज भी बना लिया गया था, ठीक है। Who is known as the slave of a slave? तो किसको बोला जाता था? इल्तुतमिश को। ये महमूद ऑफ गजनवी नहीं है, महमूद गजनवी है, अ, बी ऑप्शन, बट कोई बात नहीं, इसका हमारे क्वेश्चन से कोई लेना देना नहीं है। तो किसको बोला जाता था slave of a slave? Iltutmish को। क्यों? क्योंकि वो स्लेव थे किसके? कुतुबुद्दीन ऐबक के, ठीक है। Third question, who was the first sultan of Delhi to issue regular currency and to declare Delhi as the capital of his empire? तो कौन थे? He was Iltutmish, ठीक है, क्योंकि, अ, कुतुबुद्दीन ऐबक ने ही स्टार्ट किया था, बट जस्ट because उन्होंने सुल्तान का टाइटल नहीं लिया था, तो who is the first sultan? Iltutmish. Okay, In which year did the battle of Khanwa took place? तो किस ईयर में हुआ था? 1527 में, ठीक है। टॉम्ब ऑफ बाबर कहाँ पर है? तो आपको बताया था दो प्लेसेस, आगरा और काबुल, बट अगर आपको इस तरह से क्वेश्चन आएगा तो आप कहाँ मार्क करेंगे इसे? काबुल में, ठीक है। आगरा में पहले था, बाद में इसे काबुल में शिफ्ट कर दिया गया। Between which of the following pairs was the battle of Haldighati fought? तो हल्दी बैटल ऑफ हल्दीघाट किस किस के बीच में हुई थी? अकबर और महाराणा प्रताप के बीच में, ठीक है। Which Navratna in Akbar's court manage the financial matters? तो कौन करते थे इनके फाइनेंस, फाइनेंस मिनिस्टर कौन थे? अगर आपको याद हो, मैंने आपको पढ़ाया था, राजा टोडरमल थे। Okay, Nadir Shah raided India during the reign of, किसके time पर नादिर शाह आए थे इंडिया में? तो मोहम्मद शाह के time पर आए थे। Who was the Mughal emperor when British first entered the their courts? तो किसके time पर ब्रिटिशर्स जो थे वो पहली बार आए थे? तो पहली बार जहांगीर के कोर्ट में जो थे वो ब्रिटिशर्स आए थे, ठीक है, 1605 में। Which Mughal emperor had the famous musician Tansen as a resident of his court? तो तानसेन कहाँ पर थे? Tansen was a musician in the court of Akbar. He was one of the Navratnas of Akbar, ठीक है। Which Mughal emperor banned music and dancing? Music and dancing किसने बैन किया था? औरंगजेब ने। औरंगजेब ने बैन किया है। Sher Shah Suri defeated Humayun in which battle and assumed the title of Sher Shah? तो अगर आपको पता हो तो हुमायूं को शेरशाह सूरी ने दो बार हराया था, एक बार बैटल ऑफ चौसा में और दूसरी बार बैटल ऑफ कन्नौज में, जिसे बैटल ऑफ बिलग्राम भी बोला जाता है। बैटल ऑफ चौसा में हराकर शेरशाह का टाइटल लिया था, बैटल ऑफ कन्नौज में हराकर Humayun was forced to leave India. Okay, Shalimar Bagh located in Lahore Pakistan was built by which Mughal emperor? तो किसने बनाया था? आपको मैंने बताया था कि आर्किटेक्चर सबसे ज़्यादा किसके time पे फ्लरिश हुआ था? शाहजहां के time पर। और पेंटिंग्स किससे ज़्यादा, किसके time पर सबसे ज़्यादा फ्लरिश हुई थी? जहांगीर के time पर। ओके, तो शाहजहां वो इज़ द करेक्ट आंसर। और अगर आप KASHMIR का शालीमार बाग की बात करें तो वो भी शाहजहां ने ही बनवाया है। Who installed the bell of justice? तो अकबर ने करवाई, सॉरी जहांगीर ने करवाई थी ये, ठीक है। Sher Shah Suri defeated Humayun in 1539 and 1540 at which places? तो कहाँ कहाँ पर? अभी हमने पढ़ा चौसा और कन्नौज में। Who was the famous court poet of Akbar? तो कौन थे? रहीम खान। रहीम रहीम खाने खाना बोला जाता था इन्हें। Who founded the city of Fatehpur Sikri? तो किसने फतेहपुर सिकरी को फाउंड किया था? He was Akbar. Aram Bagh was built by which Mughal emperor? तो किसने किया था? बाबर ने। एंड लेटर ऑन ये कहाँ पर है Aram Bagh? In Agra. And later on इनकी टूम्ब भी सबसे पहले यहीं पर बनवाई गई थी and later on it was shifted to Kabul.
Which ruler introduce the silver coin rupaya in sixteen century? तो रुपया सिल्वर कॉइन तो पहले ही इंट्रोड्यूस हो गया था, बट ये इन्होंने पूछा है कि सिक्सटीन सेंचुरी में किसने किया था, तो he was Sher Shah Suri. Okay, who give the title of Raja to Ranjit Singh? ये आपने जे एंड के हिस्ट्री के time पर पढ़ा होगा, तो I thought कि चलिए थोड़ा आपका, अ, जो मेमोरी है उसे रिफ्रेश करते हैं और एक क्वेश्चन जो है वो जे एंड के हिस्ट्री से भी डाला जाए। तो इसका आंसर है Zaman Shah. Who built the Moti Masjid in the Red Fort of Delhi? तो किसने मोती मस्जिद बनाई है जो रेड फोर्ट वाली है, वो बनाई है औरंगजेब ने। और अगर सिंपल मोती मस्जिद जो आगरा में बनी है वो किसने बनाई है? शाहजहां ने। Okay, whom did the Mughals take the Nowruz festival? मतलब कि किससे मुगल्स ने नौरोज़ फेस्टिवल जो है वो लिया हुआ है। नौरोज़ फेस्टिवल जो है वो पा-, पर्सियन, पारसी फेस्टिवल है। Okay, during whose reign did Timur invaded India? Timur किसके time पर आए थे? तो तिमूर आए थे नसीरुद्दीन मोहम्मद शाह का time पे, ठीक है। और then he invaded India और उसके बाद वो सैयद डायनेस्टी बनाकर चले गए थे। He, uh, he made Khizr Khan the, uh, ruler of Sayyid dynasty, एक नई डायनेस्टी उन्होंने शुरू कर दी थी। Uh, where is the tomb of Sher Shah Suri? तो कहाँ पर है? सासाराम में, जो कि है बिहार में। Who was the founder of Mughal Empire? तो कौन थे? Babur. Uh, which one is not a Mughal emperor? तो कौन नहीं है? सफदरजंग, बाकियों का नाम आपने सुना ही होगा। Who reimpose जजिया टैक्स? तो जजिया टैक्स हटाया किसने था? अकबर ने, बट उसे वापस लागू किसने कर दिया था? औरंगजेब ने। Jizya tax was a tax which was impose on Hindus, ठीक है। अ, और ये हिंदूज जब भी टूरिज्म पर या अपने पिलग्रिम्स पर जाते, मतलब जो अपनी तीर्थ यात्रा वगैरह करते थे, उस time पर जजिया टैक्स लिया जाता था। पिलग्रिम, पिलग्रिम टैक्स भी लिया जाता था और जजिया टैक्स भी लिया जाता था। बेसिकली ये हिंदूज के ऊपर ही था। What is the title of Mahabharata in Persian? अब पर्शियन में महाभारत को ट्रांसलेट किया गया था और, और याद रखिएगा ये, अ, जो पर्शियन में ट्रांसलेट किया है महाभारत में वो दारा शिकोह ने नहीं किया है। दारा शिकोह ने उपनिषद ट्रांसफर, अ, ट्र-, अ, ट्रांसलेट किए थे पर्शियन में, ना कि महाभारत। ओके, तो महाभारत का टाइटल क्या है पर्शियन में? Raznama. In 1528 who defeated the Rajputs of Chanderi? तो किसने किया था? बाबर ने। अगर आपको इसका नहीं भी क्वेश्चन का आंसर आता हो तो then also you can manage to find. देखिए यहाँ पे ईयर लिखा हुआ है, अगर आपको बाबर का ईयर पता होगी कि उन्होंने कब से कब तक रूल किया, then also you can find out कि कौन थे इस time पर जिन्होंने इनको हराया था। Who built Red Fort? तो रेड फोर्ट को किसने बिल्ट किया? Again architecture, so Shahjahan. Sorry, Okay, first battle of Panipat was fought between, किस किस के बीच में हुई है फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत? तो बाबर और लोधी एम्पायर के बीच में हुई है। इब्राहिम लोधी को हरा कर उन्होंने दिल्ली की गद्दी संभाली थी, ठीक है। अगर आप सेकंड बैटल ऑफ पानीपत की बात करें तो वो है अकबर और हेमू के बीच में, और अगर थर्ड बैटल ऑफ पानीपत की बात करें तो वो है मराठास और अहमद शाह दुरानी के बीच में, ठीक है। Who was given the title of Zinda Pir by people? तो किसको जिंदा पीर बोला जाता था? औरंगजेब को। Which religion was started by Akbar? Akbar ने कौन सा रिलीजन शुरू किया? दीन इलाही। एन अकबर जो था, ये एक बुक थी, ठीक है, जो आप ऐसा बोल लीजिए और बायोग्राफी थी अकबर की। It's like a sequel of Akbarnama. Who was the court poet at the court of Alauddin Khilji? Alauddin Khilji के कोर्ट में कोर्ट पोएट कौन थे? तो आमिर खुसरो थे। मैंने आपको बताया था आमिर खुसरो बहुत सारे किंग्स के अंदर पोएट रह चुके थे and he was also known as the parrot of India. इन्होंने ही सितार और तबला को भी इजाद इन्होंने ही दिया था, इन्होंने ही इन्वेंट किया था उसे। Genghis Khan invaded India under whose reign? तो किसके time पर चंगेज़ खान इंडिया आए थे? And mind you, Genghis Khan India में लूटने नहीं आए थे, कि किसी का पीछा करते करते आए थे, पर इन्हें यहाँ पर पनाह नहीं मिली थी तो इन्हें वापस जाना पड़ा था। तो कौन थे? इल्तुतमिश के time पर चंगेज़ खान आए थे। और उसके बाद जो तैमूर थे वो चंगेज़ खान के ही फॉलोअर आप मान लीजिए वो थे। Who founded the Sayyid dynasty? देखिए हम तैमूर की बात कर रहे थे और सैयद डायनेस्टी की बात आ गई, तो किसने फाउंड की Sayyid dynasty? It he was he was who? ये आपको अब आंसर करना है, ये मैं आपके लिए छोड़ देती हूँ कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। Next question, who adopted the policy of blood and iron? इसका भी जवाब आप मुझे कमेंट बॉक्स में करेंगे। Let's play it fair and square. अगर मैं आप लोगों को क्वेश्चंस करा रही हूँ तो आई नीड टू नो कि आप लोग भी पढ़ रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे हैं, and I can know only by your comments. This is the only way we can interact with each other. So let's uh, have a healthy uh, relationship between each other. और मैं अगर आपको कुछ जो असाइनमेंट देती हूँ या कुछ क्वेश्चंस देती हूँ तो आप प्लीज़ उन्हें कीजिएगा, ताकि मुझे भी पता चले कि मेरे स्टूडेंट्स जो हैं वो कितने अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं, uh, कितनी उनकी प्रिपरेशन हुई है। और अगर कोई सजेशंस होंगे तो of course they are welcome. देखिए next question, who introduce the system of Daag and Chehra? So this answer will also be done by you. You will answer this in the comment section. So there are three questions that I have kept in the video for you. You will have to answer them. Okay, let's move on to next question. Who was the first Muslim dynasty that ruled India? First Muslim dynasty कौन सी थी जो इंडिया में रूल की थी? अगर आपको याद होगा दिल्ली सल्तनत में मैंने बताया था कि पांच डायनेस्टीज थी, तो it started with slave dynasty. Okay, Next, who founded the slave dynasty? तो किसने किया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था। पर फर्स्ट सुल्तान कौन थे स्लेव डायनेस्टी के? तो it was Iltutmish. The second battle of Tarain was fought in the year, तो कब हुआ था ये? 1192 में हुआ था। और किस किस के बीच में हुआ था ये आप मुझे बताएंगे कमेंट बॉक्स में। अब मैं आपको हिंट दे देती हूँ कि बैटल ऑफ तरीन जो हुआ था it was fought between some Rajput ruler जिनका नाम था पृथ्वीराज चौहान। और ये किसके साथ हुआ था, कुछ घोरी करके मुझे नाम याद आ रहा है, तो आप मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि बैटल ऑफ तरीन जो थी वो किन दो राजाओं के बीच में फॉट की गई थी। Who set up the department of Diwan Khairat, Khairat, ठीक है, दीवान खैरात एक डिपार्टमेंट था जो लोगों के लिए बनाया गया था, उनकी हेल्प करने के लिए, उनकी बेटरमेंट के लिए। तो किसने बनाया था ये? फिरोज शाह तुगलक ने। हु कंस्ट्रक्टेड अढ़ाई दिन का झोंपड़ा, तो किसने किया था? It was constructed by Qutubuddin Aibak. How many dynasties ruled Delhi Sultanate? मैंने अभी आपको बताया 5 dynasties. Who built famous gateway Alai Darwaza? जब भी किसी बिल्डिंग के साथ अलाई लग जाएगा तो there is just one ruler जिसने अलाई, अ, नाम से अपनी कंस्ट्रक्शंस की हैं, he is Alauddin Khilji. Okay, who was known as parrot of India? तो किसे बोला जाता था? आमिर खुसरो को, अभी मैंने आपको बताया था। Who was the first successor of Iltutmish? अब आपको जो मैंने नोट्स में पढ़ाया था, जो मैंने वीडियो में पढ़ाया था, you will be confused कि इसका आंसर होएगा रजिया सुल्तान, क्योंकि रजिया सुल्तान जो थी वो इल्तुतमिश की बेटी थी। बट मैंने आपको बताया था उस time पे चालीसा का बहुत प्रचलन था, है ना, जो बहुत ही मेजर पार्ट थे एक, अ, महल के, और वो भी डिसीजन मेकर्स थे, और वो नहीं चाहते थे क्योंकि इस्लाम, और वो नहीं चाहते थे कि किसी लेडी के द्वारा रूल किया जाए। तो इल्तुतमिश के जस्ट डेथ के बाद जिन्होंने रूल, अ, जिनको, अ, गद्दी पर बिठा दिया गया था, ही वाज रुकुनुद्दीन फिरोज। इनके बारे में ज़्यादा पढ़ने वाला है नहीं है, जस्ट इनका नाम याद रखना था, इसलिए I have kept this question in the MCQs. Okay, second Ilbari dynasty जो थी वो किसने फाउंड की थी? जो पहली इल्बरी डायनेस्टी थी वो किसने स्टार्ट की थी? इल्तुतमिश ने, ठीक है। और सेकंड इल्बरी डायनेस्टी जो थी वो किसने स्टार्ट की थी? बलबन ने, ठीक है। Agra was founded by which of the following cities? Agra जो हमारी सिटी है वो किसने फाउंड की थी? तो it was founded by Sikandar Lodi. He was the most intelligent ruler of Lodi dynasty.
Who shifted his capital from Delhi to Daulatabad? Delhi to Daulatabad किसने किया था? मोहम्मद तुगलक ने किया था, मोहम्मद बिन तुगलक ने। इन्होंने दिल्ली से दौलताबाद में अपनी कैपिटल को शिफ्ट किया, दो साल वहाँ रखा, पर इन्हें पसंद नहीं आई तो ये वापस से दिल्ली आ गए। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Ibn Battuta who was a traveller to India, वो किस जगह से आए थे? तो वो आए थे मोरक्को से। ठीक है, तो चलिए who was the last ruler of Delhi Sultanate? तो दिल्ली सल्तनत का लास्ट रूलर कौन था? With this I complete, this is the last question of the last ruler of Delhi Sultanate. तो आंसर इज इब्राहिम लोदी, क्योंकि इब्राहिम लोदी को मार कर ही बलबन सॉरी बाबर ने मुगल डायनेस्टी शुरू कर दी थी, मुगल एम्पायर शुरू कर दिया था। ओके, तो Ibrahim Lodi was the only ruler of Delhi Sultanate जिसकी डेथ जो है वो बैटल ग्राउंड पर हुई है। अदर देन दैट बाकी जो से सारे वो फैमिलीज डेथ्स की वजह से हायरार्की में आए हैं, but Ibrahim Lodi was killed by Babur on the battle ground. Okay, तो इसी के साथ आई होप आज का सेशन आपको अच्छा लगा होगा, आपको क्वेश्चंस अच्छे लगे होंगे, आपकी रिवीजन हुई होगी जो मैंने आपको पढ़ाया है मिडिवल हिस्ट्री के लिए। ठीक है, फिर भी अगर आपको कोई सजेशंस हो, कोई क्वेरीज हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, मैं आपके कमेंट्स पढ़कर आपको रिवर्ट कर दूंगी। और with next video I will come up with modern history. तो चलिए अब हम नेक्स्ट time पढ़ेंगे थोड़ा सा मुग, लेटर मुगल्स के बारे में, थोड़ा ब्रिटिशर्स के बारे में कि कैसे ब्रिटिशर्स ने एंटर किया और जब ब्रिटिशर्स ने एंटर किया तो हमारी इंडिया की क्या स्टेट थी। With then till then I take your leave. अब मिलेंगे हम वेंसडे को। I will come up with a video at four P M. So and don't forget to come for the quiz at Telegram, at our Telegram channel. इसकी जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक है, वो जाइए चैनल को ज्वाइन कर लीजिए और शाम को सात बजे मिलते हैं अब क्विज time पर। Thank you, God bless you and study hard now.